नमस्कार दोस्तों, चलिए आज हम लोग मॉडल प्रश्न पत्र वन जो समाजिक विज्ञान का है उसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखेंगे और उसमें चार चार ऑप्शन है, हम लोग देखते हैं सही आंसर क्या होगा। चलिए तो शुरू करते हैं। क्वेश्चन लिखा है, जब फ्रांस छींकता है तो बाकी यूरोप को सर्दी जुकाम हो जाती है, किसने कहा था? तो ये मेटरनिख ने कहा था, यानी क्वेश्चन नंबर एक का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, मेटरनिख, आपको अच्छे से याद रखना। ठीक है, चलिए तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो में लिखा है 1804 की नागरिक संहिता को आमतौर पर जाना जाता है। तो जो 1804 है उसकी नागरिक संहिता को किस नाम से जाना जाता है? तो उसे जाना जाता है नेपोलियन संहिता के नाम से, यानी क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। क्लियर है यहाँ तक? चलिए तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन को। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में आपको दिख रहा होगा, क्वेश्चन नंबर तीन में लिखा है बाबा, क्वेश्चन नंबर तीन में लिखा है बाबा रामचंद्र कौन थे? तो बाबा रामचंद्र गिरमिटिया मजदूर थे, यानी क्वेश्चन नंबर तीन का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B. Question number चार में लिखा है गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? तो देखिए गांधी इरविन समझौता पाँच मार्च, गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? पाँच मार्च को। ठीक है, पाँच मार्च को हुआ था। और पाँच मार्च को कब? 1931 को। ठीक है, पाँच मार्च 1931 को हुआ था गांधी इरविन समझौता। लेकिन आपके ऑप्शन में पाँच मार्च ना देके ये गलती से क्या दे दिया है, पाँच अप्रैल, तो इसको आप कैंसिल करके यहाँ क्या कर दीजिएगा, मार्च, यानी ऑप्शन में कुछ मिसप्रिंट फिर हुआ है। ठीक, तो क्वेश्चन नंबर जो चार था इसका सही आंसर तो दिया नहीं है, लेकिन हम लोग अगर अप्रैल को मार्च कर दें तो आंसर बी हो जाएगा। क्लियर है? लेकिन आपको याद रखना है साथ ही साथ कि गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 को हुआ था। डेट अच्छे से याद करना है, यहाँ अप्रैल दिया। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव में लिखा है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय द्वारा रचित वंदे मातरम गीत किस उपन्यास से लिया गया है? तो ये उपन्यास आनंद मठ से लिया गया है, यानी क्वेश्चन नंबर जो फाइव है इसका सही आंसर हो जाएगा option number A. Question number six जिसमें लिखा है ब्रिटेन वुड सम्मेलन यानी संयुक्त राष्ट्र मौद्रिक और वित्तीय सम्मेलन कब हुआ था? तो जो ब्रिटेन वुड सम्मेलन है ये 1944 में हुआ था। इसका मतलब हम लोग का सही आंसर क्वेश्चन नंबर सिक्स का क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, question number seven, question number seven में लिखा है किस उद्योग में स्पेनिश जेनी मशीन का इस्तेमाल शुरू हुआ? तो देखिए स्पेनिश क्या लिखा हुआ है, Spanish Jessy jenny, Spanish jenny machine, तो किस उद्योग में इसका इस्तेमाल हुआ था? ये सूती कपड़ा उद्योग में इस्तेमाल हुआ था, यानी क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है यहाँ तक? चलिए तो हम लोग क्वेश्चन नंबर एट की ओर चलते हैं। देखिए question number eight, question number eight में लिखा है कि किस समाचार पत्र ने वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए रातों रात अपनी भाषा ही बदल दी? तो वो हो जाएगा अमृत बाजार पत्रिका, यानी क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर हो जाएगा option number C. Question number nine, question number nine में लिखा है होसे मेला का आयोजन कहाँ होता है? ठीक है, तो जो होसे मेला है उसका आयोजन होता है त्रिनाद में, त्रिनिदाद, त्रिनिदाद में होता है, यानी आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइन का option number C.
देखिए क्वेश्चन नंबर दस, इसमें लिखा है भारत में केनाल कॉलोनी किस प्रांत में बनाई गई? तो जो केनाल कॉलोनी है वो पंजाब राज्य में बनाई गई, यानी क्वेश्चन नंबर दस का आंसर हो जाएगा option number C Punjab. Clear है यहाँ तक? चलिए अब नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन से। क्वेश्चन नंबर इलेवन में लिखा है श्रीलंका कब स्वतंत्र राष्ट्र बना? तो श्रीलंका जो है 1948 में स्वतंत्र राष्ट्र बना। इसका मतलब क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर हो जाएगा option number C. Question number बारह, क्वेश्चन नंबर बारह में लिखा है यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ है? यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ है? ब्रुसेल्स में, यानी क्वेश्चन नंबर बारह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्लियर है यहाँ तक? चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह को देखते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में किस प्रकार की शासन प्रणाली है? तो जो संयुक्त राज्य अमेरिका है उसमें अध्यक्षात्मक शासक प्रणाली है, यानी क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, जिसमें लिखा है पंचायती राज को शक्तिशाली, पंचायती राज को शक्तिशाली और प्रभावी बनाने के लिए संविधान में तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब किया गया? तो देखिए तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो है वो उन्नीस सौ बिरानवे में किया गया, यानी क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आपको याद रखना है ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ बिरानवे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सामाजिक भेदभाव किसने कारण उत्पन्न होती? किसने नहीं होगा, किसके होगा? सामाजिक भेदभाव किसके कारण उत्पन्न होती है? तो पहला ऑप्शन में दिया जाति, दूसरा में दिया है धर्म, तीसरा ऑप्शन में है भाषा और चौथा में दिया उपयुक्त सभी। तो हम लोग का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। सभी के कारण जाति भेदभाव उत्पन्न होते हैं। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर हम लोग देख लेते हैं सोलह से। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह में क्या लिखा हुआ है? क्वेश्चन नंबर सोलह में लिखा हुआ है राजनीतिक दलों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो आप पढ़िएगा जब इसमें तो आपको पता चलेगा कि जो राजनीतिक विषय है उसमें से केवल डी नंबर जो है वो सही नहीं है, यानी क्वेश्चन नंबर सोलह का हम लोग का सही आंसर हो जाएगा option number D. Question number सत्रह में लिखा है फेडेकोर, फेडेकोर का संबंध किससे है? तो देखिए फेडेकोर का संबंध है पानी के निजीकरण के विरुद्ध आंदोलन। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का सही आंसर हो जाएगा option number C. Question number अठारह में लिखा है smile is beautiful, smile is beautiful किसकी रचना, यानी स्माइल इज ब्यूटीफुल जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है? ठीक है, इसके आपको राइटर का नाम पूछा है। तो जो चार नंबर चार ऑप्शन दिया है क्वेश्चन नंबर अठारह में, पहला ऑप्शन में लिखा महात्मा गांधी, दूसरा में है, पहला ऑप्शन में क्या है महात्मा गांधी, दूसरा में है चेतन भगत, तीसरा में सेमसेर सुमसेर, ठीक है, और चौथा में रविन्द्रनाथ टैगोर। तो ये जो क्वेश्चन नंबर अठारह है इसमें कोई भी आंसर नहीं होगा, क्योंकि स्मॉल इज ब्यूटीफुल के जो लेखक हैं उनका नाम है, उनका जो नाम है व्यक्ति का जो लिखे उनका नाम है ई एफ ई एफ सुमाकर। क्या नाम है? ई एफ सुमाकर। तो देखिए होना चाहिए था ई ई ई एफ सुमाकर, ठीक है, सुमाकर ये लेखक हैं जो आपका किताब का नाम बोला है। किताब का नाम क्या था? स्मॉल इज ब्यूटीफुल। तो ये जो किताब है इसके जो लेखक है उनका नाम है ई एफ सुमाकर, लेकिन ई एफ सुमाकर किसी भी ऑप्शन में नहीं है। शायद ऑप्शन नंबर सी में सुमाकर लिखना चाह रहा था लेकिन सुम से लिखा गया, हो सकता है मिसप्रिंट हो गया, लेकिन आंसर तो यहाँ नहीं दिया, तो आपको इसी को याद रख लेना है, ये आंसर है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर अठारह का। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस में लिखा है प्रोजेक्ट टाइगर कब आरंभ हुआ। देखिए प्रोजेक्ट टाइगर जो है उन्नीस सौ तिहत्तर में आरंभ हुआ, यानी क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ तिहत्तर, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर हम लोग बीस को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर बीस में क्या लिखा है, इसमें लिखा है निम्न में से कौन जल दुर्बलता के कारण है। तो देखिए पहला क्या दिया हुआ है, असमान वर्षा वितरण, दूसरा दिया तीव्र औद्योगिकरण, तीसरा दिया अधिक जनसंख्या, चौथा उपयुक्त सभी। तो हम लोग का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। चलिए यहाँ तक समझ में आ गया तो हम टिक लगा सकते हैं क्वेश्चन नंबर बीस में, ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी। आते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस में, जिसमें लिखा निम्न में से कौन सी एक पेय फसल है। पेय फसल का मतलब क्या हो गया, जो इसे पिया जाता है, यानी क्वेश्चन नंबर इक्कीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी चाय। चाय एक पेय फसल है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस में लिखा है सबसे कठोर पदार्थ कौन है, तो सबसे कठोर पदार्थ हीरा होता है, है ना। ये एक तरह से साइंस में भी आप पढ़े होंगे, सबसे कठोर पदार्थ क्या होता है, हीरा। तो क्वेश्चन नंबर बाईस का सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग अब तेईस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस में लिखा जमशेदपुर में स्थित निजी क्षेत्र का लौह इस्पात उद्योग का क्या नाम है, तो जो जमशेदपुर में स्थित है उसका नाम है टिस्को, यानी ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस में लिखा है भारतीय रेल परिवहन को कितने क्षेत्रों में बांटा गया। देखिए भारतीय रेल परिवहन जो है उसको सत्रह उसको सत्रह क्षेत्रों में बांटा गया, ठीक है। तो सत्रह क्षेत्र में बांटा गया, लेकिन आपको ऑप्शन नहीं दिख रहा, तो शायद फिर मिस प्रिंट है। कैसे, देखिए ऑप्शन नंबर ए को ध्यान से देखिए कितना दिया पंद्रह, और ऑप्शन नंबर सी में भी कितना दिया पंद्रह, यानी दोनों पंद्रह नहीं होना चाहिए, कहीं एक जगह सत्रह उसको लिखना चाहिए था, वो गलती से दो जगह पंद्रह लिखा गया है, यानी सत्रह छूट गया है। लेकिन आपको याद क्या रखना है, आपको याद रखना है कि भारतीय रेल परिवहन को जो है टोटल सत्रह भागों में, सत्रह जोनों में बांटा गया है, आपको ये याद रख लेना है, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस को। क्वेश्चन नंबर पच्चीस में लिखा भारत के चारों महानगरों को जोड़ने वाले सड़क को क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं स्वर्णिम चतुर्भुज, यानी ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर सही आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस में लिखा है कपास के फसल को कितने पाला रहित दिनों की आवश्यकता होती है, कम से कम दो सौ दस पाला रहित दिनों की आवश्यकता होती है, यानी ऑप्शन नंबर सी। देखिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस में लिखा है लोगों के विकास का, लोगों के लिए विकास का अर्थ किस प्रकार होता है, तो लोगों के लिए विकास का अर्थ भिन्न भिन्न होता है, यानी ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस को हम लोग सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में लिखा है किसी देश की कुल आय, किसी देश की कुल आय उसकी कुल जनसंख्या से भाग देने पर क्या होता है? तो कुल जनसंख्या से जब भाग देंगे हम लोग किसी आय को तो क्या होगा, एक तो देखिए प्रति व्यक्ति आय आएगा भाग देने पर और एक औसत आय, दोनों आएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस में लिखा है डेयरी कृषि डेयरी खेती निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इसको हम लोग प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर उनतीस का। क्वेश्चन नंबर तीस में लिखा है तृतीय क्षेत्र को खाली जगह क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है, इसको सेवा क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, यानी तीसरा वाला सेक्टर जो होता है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में लिखा है बैंक जमा राशि के बड़े भाग का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो जो बैंक जमा राशि है उसके बड़े भाग का उपयोग ऋण देने के लिए किया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस में लिखा है विनिमय का माध्यम किसे कहा जाता है? तो मुद्रा को विनिमय का माध्यम कहा जाता है। विनिमय का मतलब कोई चीज़ को खरीदना या बेचना, तो आप जब खरीद खरीदते हैं या बेचते हैं तो उसमें जो विनिमय होता है वो उसमें मुद्रा रहता है, मुद्रा के माध्यम से होता है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में लिखा है विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? तो देखिए चार ऑप्शन दिया, एक दिया उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ इक्यासी, उन्नीस सौ इक्यानवे, दो हज़ार एक। तो ये चारों ऑप्शन गलत है क्योंकि विश्व व्यापार संगठन जो है उसकी स्थापना कब हुआ था? उसकी स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पंचानवे में। आपको ये डेट याद रखना है, ये ईयर उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था विश्व व्यापार संगठन की स्थापना, यानी उन्नीस सौ पंचानवे याद रखना है। ऑप्शन में फिर से मिसप्रिंट है, या ये जो सी नंबर ऑप्शन है ये उन्नीस सौ इक्यानवे की जगह में उन्नीस सौ पंचानवे होना चाहिए था, ठीक है, उन्नीस सौ पंचानवे होना चाहिए था। क्लियर है यहाँ तक? तो आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए तो हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर को, जिसमें लिखा है विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय जिनेवा में है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव को। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में लिखा उपभोक्ता आंदोलन का उदय कब हुआ? ठीक है, उपभोक्ता आंदोलन का उदय उन्नीस सौ साठ में हुआ, यानी ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में लिखा है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम यानी कोपरा कब पारित हुआ? तो आपको अच्छे से डेट याद रखना है इसका, ये पारित हुआ है चौबीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासी को, यानी क्वेश्चन नंबर जो छत्तीस है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, भारत में महिलाओं के लिए किसमें सीटें आरक्षित की गई? तो ऑप्शन के अनुसार पंचायती राज में सीटें आरक्षित की गई है, यानी क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का सही आंसर हो जाएगा option number D. Question number thirty eight में लिखा है वह व्यक्ति जो पुरुष और महिलाओं के लिए समान अधिकार और अवसर में विश्वास करता है क्या कहलाता है? तो इसका आंसर सही हो जाएगा नारीवाद, लेकिन ऑप्शन में नारीवाद कहीं नहीं है, आपको आंसर लिख लेना है क्या चीज़, नारीवाद।
ठीक है, नारीवाद, ये इसका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 38 में कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर 39 को देखते हैं। लिखा है भारतीय जनता पार्टी का मुख्य प्रेरक सिद्धांत क्या था? तो भारतीय जनता भारतीय जनता पार्टी का मुख्य प्रेरक सिद्धांत था समग्र मानवतावाद, यानी क्वेश्चन नंबर 39 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्लियर है यहाँ तक? चलिए हम लोग देखते हैं अब क्वेश्चन नंबर 40 का जो आखिरी क्वेश्चन है। ठीक है, चलिए तो देखिए क्वेश्चन नंबर 40 में लिखा है लोगों का एक संगठित समुदाय, लोगों का एक संगठित समूह जिसका उद्देश्य चुनाव लड़ना और सत्ता की प्राप्ति करना होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे राजनीतिक दल कहते हैं। यानी क्वेश्चन नंबर 40 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राजनीतिक दल। क्लियर है यहाँ तक? कोई दिक्कत नहीं है। देखिए Set-1 का जो सोशल साइंस का Set-1 था उसका ऑब्जेक्टिव 40 क्वेश्चन था, तो ऑब्जेक्टिव का 40 क्वेश्चन कंप्लीट है। अब देखिए यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव है, डिस्क्रिप्टिव में भी आपका जाके very short answer type question आएगा, फिर जाके शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, फिर जाके लॉन्ग क्वेश्चन आएगा। ये सारे क्वेश्चन को हम लोग एक बार अलग से देख लेंगे। पहले एक बार ऑब्जेक्टिव वाला जल्दी जल्दी हम लोग कंप्लीट करते हैं। सेट टू का, set three, set four, set five, पाँचों सेट का एक बार ऑब्जेक्टिव कंप्लीट करते हैं, फिर हम लोग डिस्क्रिप्टिव में आएंगे क्वेश्चन आंसर वाला में। ठीक है, हम लोग इसको बाद में देखेंगे जब कंप्लीट हो जाएगा हम लोग का पूरा ऑब्जेक्टिव तब। क्लियर है यहाँ तक? चलिए तो हम लोग बहुत जल्द अब सेट नंबर टू का ऑब्जेक्टिव को सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए तो आप अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप जरूर से जरूर चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करके जाइएगा। ठीक है, क्योंकि आपका जितना भी एग्जाम आपका होने वाला है बोर्ड का ना, सारा एग्जाम से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं अपलोड करते रहूँगा इसी चैनल पर। ठीक है, चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।